जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों Realme 10 Pro recently launch हुआ है और पिछले फाइव डेज से मैं कंटिन्यूसली इसे यूज़ कर रहा हूँ। इस वीडियो में दोस्तों हम डीप कैमरा रिव्यू करने वाले हैं, day to night camera samples, video samples आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं, जिससे कि आपको इस मोबाइल के कैमरा क्वालिटी के बारे में ए टू जेड जानकारी मिल जाए। वैसे चैनल पे इस डिवाइस का डीप रिव्यू पहले ही अवेलेबल है, बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है, आप चेकआउट जरूर से करिएगा। तो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। फटाफट से मोबाइल के बारे में बता दूं, ये मोबाइल रेजर इंसिल टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। काफ़ी फ्लैट डिजाइन दिया हुआ है, इसका जो थिकनेस है एट पॉइंट वन एम एम है और वेट वन नाइन्टी ग्राम का है। यहाँ पे दोस्तों सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचेस का F H D plus display मिलता है एंड यहाँ पे जो डिस्प्ले है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। आप साइड के बेजल देख सकते हो, टॉप का बेजल देख सकते हो, ओनली वन एम एम थिकनेस के साथ ये बेजल आते हैं। व्यूइंग एंगल एंड कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखते हैं। यहाँ पे ओवरऑल जो वीडियो एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। डिस्प्ले यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का मिलता है। डे लाइट कंडीशन में भी कोई दिक्कत नहीं जाती क्योंकि इसमें सिक्स एटी निट्स ब्राइटनेस आपको मिल जाती है। Realme four point zero Android thirteen stable update out of the box आपको मिल जाता है। S D six ninety five six N M processor भी इसमें मिल जाता है। एट जी बी एक्स्ट्रा रैम का सपोर्ट इसमें मिल जाता है। भाई यहाँ पे ये सब बातें ठीक है, इसका डिस्प्ले अच्छा है, इसकी क्वालिटी अच्छी है, इसमें अच्छा प्रोसेसर दिया है, बट इसका कैमरा क्या बढ़िया है, चलिए देखते हैं। बात करें कैमरा की तो पीछे की तरफ दोस्तों एक सौ आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिलता है जो कि Samsung S five K H M six lens के साथ में आता है और ये एक प्रो लाइट कैमरा है जो कि काफ़ी अच्छी फोटोज़ ले लेता है। सेकेंडरी टू मेगापिक्सल का कैमरा है, फ्रंट में सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा प्रोवाइड किया गया है जो कि Samsung S five K three P nine sensor के साथ में आता है। फीचर्स वगैरह के बारे में बात करें तो फोटो में आपको सिक्स एक्स जिम का ऑप्शन मैक्स टू मैक्स मिल जाता है। वीडियो में अगर आप देखो तो यहाँ पे seven twenty P thirty F P S sixty F P S का ऑप्शन मिलता है, लेकिन टेन एटी पी में आपको ओनली थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन ही मिलता है। एंड फ्रंट में normal seven twenty P one eighty P का ऑप्शन आपको मिल जाता है। पोर्ट्रेट मोड में यहाँ पे आपको Realme 8 Pro वाले सारे फिल्टर्स मिल जाते हैं, dynamic bokeh, A I portrait filters, ये सारे फिल्टर्स आपको रेयर कैमरे के लिए मिलते हैं, लेकिन फ्रंट में आपको ये वाले फिल्टर नहीं मिलते। सौ आठ मेगापिक्सल का डेडिकेटेड ऑप्शन मिलता है। जैसे ही हमने यहाँ पे फोटोज़ खींची आप देख सकते हो ट्वेंटी वन एम बी की आई है एंड नॉर्मल मोड पे अगर आप यही फोटोग्राफी करते हो तो फाइव पॉइंट टू एम बी की आती है। डिटेलिंग जो डार्कनेस है आपको यहाँ पे नॉर्मल मोड में ही मिलेगी। क्या हुआ दोस्तों, slow motion, time lapse, dual video, still shift photography and group portrait के ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। स्लो मोशन यहाँ पे आपको रेयर कैमरे में ही मिलता है, वो भी नॉर्मल मोड पे। फ्रंट में मे बी ओ टी अपडेट के थ्रू ये फिक्स हो सकता है।
वीडियो में आपको अल्ट्रा स्टडी वाला मोड मिल जाता है, साथ में एक नया फीचर ट्रैकिंग सूट का ऑप्शन मिलता है। ये जैसे ही ऑन रहता है आपको जिसमें भी फोकस करना है आपको ओनली यहाँ पे स्क्रीन पे टैप करना है और ये जो कैमरा है ऑटोमेटिकली मूव होके डायरेक्टली उस पर फोकस हो जाएगा। आप देख सकते हो Realme 8 पे ये फोकस हो चुका है एंड then little Santa पे। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि एक नया फीचर है इंट्रोड्यूस कराया गया है। इसके अलावा वाटरमार्क वाले ऑप्शन में अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे आपको वाटरमार्क की पोजीशन सेट करने का ऑप्शन मिलता है। बॉटम में आप कर सकते हैं, टॉप में कर सकते हैं एंड कुछ कुछ डिवाइस में मिडिल में भी ये ऑप्शन मिल जाता है। इस डिवाइस में स्ट्रीट फोटोग्राफी के लिए अलग से एक वाटरमार्क प्रोवाइड किया गया है। जैसे ही आप इसे ऑन करते हैं एंड स्ट्रीट फोटोग्राफी पे टैप करके कोई फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्ट्रीट फोटोग्राफी का एक अलग से वाटरमार्क आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव डिटेल के साथ में आपको देखने को मिल जाता है। तो ये थे कैमरा फीचर्स इस मोबाइल के। फटाफट से कुछ फ़ोटोज़ एंड वीडियो सैम्पल्स भी देख लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत दोस्तों इंडोर लाइटिंग कंडीशन पे करते हैं। घर के अंदर यहाँ पे आर्टिफिशियल लाइट यूज़ किया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हो जो फेस टोन है ये वाइट सी आपको देखने को मिलेगी। पीछे की तरफ अगर आप बैकग्राउंड देखते हो, जैसे पोर्ट्रेट के बारे में बात करें जिसमें आपको फ्रंट में भी अपाचर मेंटेन का ऑप्शन मिलता है, कम ज़्यादा आप इस पर कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा वेल मेंटेन है। बैकग्राउंड एंड इमेज को काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। एज डायरेक्शन काफ़ी अच्छा है। फेस टोन यहाँ पे वाइट है क्योंकि मैंने थोड़ा सा यहाँ पे ब्यूटिफिकेशन मोड भी यूज़ किया। ओवरऑल जो पोर्ट्रेट मोड है, नॉर्मल मोड है, सेल्फी अच्छे से ले लेता है। दोस्तों ये फ़ोटो 108 मेगापिक्सल रेयर कैमरे से ली गई है। ये एक पोर्ट्रेट फ़ोटो मैंने ली है इंडोर में और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से इसने एडिटेक्शन किया है, काफ़ी अच्छे से यहाँ पे कलर्स आए हैं। बात करते हैं आउटडोर फोटोग्राफी की, तो यहाँ पे नॉर्मल और पोर्ट्रेट मोड पे मैंने सेल्फी ली है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे अगेंस्ट से पोर्ट्रेट मोड पे एज डिटेक्शन किया हुआ है। टी शर्ट के कलर, फेस टोन या फिर बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छे से पोर्ट्रेट फोटोग्राफी हो जाती है। अब बात करते हैं आउटडोर रेयर कैमरे में, तो नॉर्मल और अगेंस्ट यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड आप देख सकते हो। नॉर्मल मोड में भी काफ़ी अच्छे यहाँ पे डिटेलिंग के साथ फोटोग्राफी हो जाती है। पोर्ट्रेट फोटोग्राफी में अपार्चर आप मैनेज कर सकते हो, इसी वजह से दोस्तों यहाँ पे पोर्ट्रेट फोटोग्राफी काफ़ी अच्छी होती है। एज डायरेक्शन भी काफ़ी बेहतर है। ये कुछ रेयर कैमरे से और भी मैंने पोर्ट्रेट फोटो सैंपल लिए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इससे आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पोर्ट्रेट कितना अच्छा वर्क करता है। इसके अलावा dynamic bokeh, AI colour portrait, bokeh flare portrait जो कि Realme 8 Pro से इंट्रोड्यूस कराए गए थे, ये सारे पोर्ट्रेट फिल्टर्स इसमें मिल जाते हैं। इस फिल्टर का यूज़ करके आप नेक्स्ट लेवल की पोर्ट्रेट फोटोग्राफी कर सकते हो। यहाँ पे नॉर्मल और एआई इनहेंस का यूज़ करके फोटोग्राफी क्लिक की गई है। आप देख सकते हो जैसे ही आप एआई इनहेंस का यूज़ करते हो कलर काफ़ी पंची हो जाते हैं और इमेजेस काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है।
इस मोबाइल के थ्रू आप टिल्ट से फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी दोनों कर सकते हो। 108 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड मोड मिलता है, अगर आप उसे यूज़ करते हो तो 20 एमबी से ऊपर फोटो आएगी, नॉर्मल मोड पे 5 टू 6 एमबी। तो फर्स्ट फोटो जो है ये नॉर्मल मोड पे ली गई है और जैसे ही आप 108 मेगापिक्सल यूज़ करते हो कलर थोड़े डल हो जाते हैं, डिटेलिंग रहती है बट कलर थोड़े यहाँ पे डल हो जाते हैं। जैसे कि इस इमेज को आप देख रहे हो 108 मेगापिक्सल मैंने यूज़ किया और स्कूटी का कलर जो है रेड से थोड़ा डल हो गया। वैसे आप नॉर्मल मोड पे ए आई एनहेंस का यूज़ करोगे तो इस तरह की फ़ोटोग्राफी आप कर सकते हो। यहाँ पे आपको सिक्स एक्स जूम तक का ऑप्शन मिलता है। फर्स्ट फोटो वन एक्स, दूसरी थ्री एक्स एंड लास्ट वाली फोटो सिक्स एक्स जूम पे खींची गई है। एंड लास्ट वाली फोटो पे आप देख सकते हो कला मंदिर जो है वो स्पेशली यहाँ पे अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा है। बट यहाँ पे टेन एक्स जूम होता तो काफ़ी अच्छा होता क्योंकि नॉर्मल फ़ोन्स में भी टेन एक्स जूम मिल जाता है। मे बी ओ टी अपडेट के थ्रू ये फिक्स किया जा सकता है। फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको नाइट मोड का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्पेशली नॉर्मल मोड पे कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन जैसे ही मैंने नाइट मोड यूज़ किया फ्रंट कैमरे का, आप देख सकते हो फेस की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है। इवन बैक साइड में भी आपको काफ़ी डिटेलिंग मिल रही है। ये रेयर कैमरे से नॉर्मल ओवर नाइट मोड के सैंपल्स हैं। यहाँ पे नाइट में प्रो मोड भी मिलता है बट यहाँ पे नॉर्मल मोड मैंने यूज़ किया, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा यहाँ पे नाइट मोड वर्क करता है। रेयर कैमरे में मुझे स्पेशली ये नाइट मोड ज़्यादा पसंद आया, बट अगर दोस्तों आप जी कैम का यूज़ करोगे और नाइट साइड यूज़ करोगे तो आप देख सकते हो काफ़ी बेहतर रिजल्ट आप इससे ले सकते हो। इस वाली इमेज में नॉर्मल में आपको कार का कलर नहीं पता चल रहा है, बट जैसे ही नाइट साइड मैंने यूज़ किया जी कैम से, आप देख सकते हो सिल्वर कलर की कार आपको यहाँ पे दिख रही है। तो भाई यहाँ पे इसका जी कैम चैनल पे अवेलेबल है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हो और अच्छे तरीके से नाइट मोड यूज़ कर सकते हैं। वैसे भी स्टॉक का जो नाइट मोड है वो भी अच्छे तरीके से ही वर्क करता है। जी कैम का यूज़ करके काफ़ी अच्छी D S L R portrait आप ले सकते हैं। बात करें वीडियो की तो यहाँ पे फ्रंट एंड रेयर दो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ये वीडियो जो है ten eighty P thirty F P S पे लिए गए हैं। फोकसिंग का यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है, आप चाहे फ्रंट कैमरा देखें या फिर रेयर कैमरा, काफ़ी अच्छे यहाँ पे वीडियोग्राफी ये कर लेता है। रेयर कैमरे में ten eighty P sixty F P S का ऑप्शन नहीं मिलता। हाँ, रेयर में आपको seven twenty P sixty F P S का ऑप्शन मिल जाता है। ये सैंपल आपको seven twenty P sixty F P S का मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये भी हो सकता है ओ टी अपडेट के थ्रू इस मोबाइल में ten eighty P sixty F P S का ऑप्शन भी मिल जाए। ओवरऑल दोस्तों फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको काफ़ी अच्छा कैमरा मिल जाता है। अदर फीचर आपको अनलॉक करने तो जी कैम आप इस्तेमाल कर सकते हो। डुअल व्यू वीडियो वाला ऑप्शन इसमें मिल जाता है। फ्रंट एंड रेयर दोनों ही कैमरे को एट ए टाइम आप ऑन कर सकते हो। कुछ इस तरह की वीडियोग्राफी इस फीचर से आपको मिल जाती है। टॉप एंड बॉटम वीडियो को आप एडजस्ट कर सकते हैं। लास्टली स्लो मोशन वीडियो का ऑप्शन आपको मिलता है। जैसे ही आप इसे ऑन करते हैं, आप ओनली रेयर कैमरे के लिए ये ऑप्शन आपको मिलता है। ओटी अपडेट के थ्रू हो सकता है फ्रंट में भी ये ऑप्शन आ जाए। कुछ इस तरह की यहाँ पे आपको स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाती है। ये एक नॉर्मल मोड वीडियो रिकॉर्डिंग है स्लो मोशन की, क्योंकि इसमें एक ही ऑप्शन दिया है, एफपीएस वगैरह यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता। एक ही यहाँ पे नॉर्मल मोड पे आप स्लो मोशन वीडियो ले सकते हैं।
तो ये था दोस्तों Realme 10 Pro device का day to night camera sample. ऐसा नहीं है कि डिवाइस कैमरा सेगमेंट में परफेक्ट है, यहाँ पे कुछ ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत भी है। ओडी अपडेट्स के थ्रू ये इजीली फिक्स किया जा सकता है, जिससे फ्रंट में आपको स्लो मोशन का ऑप्शन मिल सकता है, रेयर में आपको ten eighty P sixty F P S का ऑप्शन मिल सकता है। यहाँ पे दोस्तों ये जो प्रोसेसर है वो कैपेबल है इस तरह के फीचर्स के लिए, तो मे बी Realme OTA update के थ्रू ये प्रोवाइड कर सकता है। वैसे ओवरऑल यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है एंड इस मोबाइल का नाइट स्केप भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। वैसे दोस्तों आप चाहें तो जी कैम इंस्टॉल कर सकते हैं और भी बेटर फोटोग्राफी आपको मिल सकती है। इसका जी कैम जो है आपको चैनल पे मिल जाएगा। वीडियो हमने बहुत सारे बनाए, चेकआउट जरूर से करेगा। फिलहाल दोस्तों कोई डाउट क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए, वंदे मातरम।